Hello friends, मैं हूं सुदीप और आप देख रहे हो फ्री नॉलेज गेन का वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि multiple GST tax rate के जो आइटम्स है वो सिंगल इनवॉइस में कैसे एंट्री करते हैं। तो सेम टॉपिक के ऊपर मेरे चैनल पे और भी एक वीडियो है, लेकिन उस वीडियो में थोड़ा क्रिटिकल तरीके से दिखाया हुआ है, इसीलिए आज ये नया वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको सिंपल तरीके से इसको सीखने को मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम लोग एक नया कंपनी क्रिएट कर लेते हैं। कंपनी के नाम दे देते हैं X Y Z traders. Address जो भी होगा दीजिएगा, कंट्री दीजिएगा। और एक बात ध्यान पे रखिएगा दोस्तों, जीएसटी के एंट्री के लिए कि स्टेट जरूर दीजिएगा हर जगह, क्योंकि स्टेट अगर गलत होगा तो आपका जीएसटी कैलकुलेशन भी गलत होगा या तो फिर कैलकुलेट नहीं होगा। तो जैसे कि यहाँ पे स्टेट दे देते हैं दिल्ली, उसके बाद इसको एंटर दबाते हुए सेव कर देते हैं। अब आ जाइए आ जाइए टैली के मेन स्क्रीन पे। यहाँ से प्रेस कीजिए एफ इलेवन, यहाँ से आ जाइए स्टैट्यूटरी एंड टैक्सेशन पे। अब यहाँ पे देखिए पहला जो ऑप्शन है enable goods and services tax G S T, इसको येस कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल्स, इसको भी येस कीजिए, एंटर दीजिए। अब देखिए स्टेट, यहाँ पे स्टेट कौन सा दीजिएगा जो आप कंपनी क्रिएट करने के टाइम दिए थे। मान लीजिए जैसे कि आपका जो बिजनेस है वही सेम स्टेट यहाँ पे भी होगा, तो दिल्ली ले लेते हैं। उसके बाद registration type, registration type composition है या फिर रेगुलर है, रेगुलर जो भी होगा आपका वो सिलेक्ट कीजिएगा। हम लोग यहाँ पे सपोज ले लेते हैं रेगुलर। उसके बाद यहाँ पे जीएसटी नंबर, जीएसटी नंबर आपका जो होगा वो नंबर यहाँ पे दीजिए। उसके बाद इसको एंटर दबाते हुए सेव कर दीजिए, इसको भी एंटर दबाते हुए सेव कर दीजिए। अब आ जाइए टैली के मेन स्क्रीन पे। अब चलते हैं वाउचर्स पे, आ जाइए accounting वाउचर्स पे। परचेज वाउचर पे हम लोग आ गए हैं, डेट दे दीजिए। उसके बाद पार्टी, पार्टी के नेम पे आप पार्टी का नेम दे दीजिए। सपोज हम लोग ले लेते हैं कैश परचेस कर रहे हैं, इसलिए कैश ले रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कैश, कैश से आप अगर परचेस कर रहे हैं तो उसके यहाँ पे देखिए स्टेट, स्टेट जरूर सिलेक्ट कीजिएगा। जैसे कि हम लोग दिल्ली सिलेक्ट करते हैं। और जीएसटी रजिस्ट्रेशन टाइप रेगुलर ले लेते हैं। और जीएसटी नंबर, यहाँ पे जीएसटी नंबर आप जिस पार्टी से माल खरीद रहे हैं उसका जीएसटी नंबर यहाँ पे आपको देना पड़ेगा, दे दीजिए। और उसके बाद यहाँ पे एक परचेस का लेजर क्रिएट कर लेते हैं, ऑल्ट सी प्रेस कीजिए।
purchase, under दे दीजिए परचेस अकाउंट। और यहाँ पे देखिए इस जीएसटी एप्लीकेबल, इसको एप्लीकेबल रहने दीजिए। और उसके बाद टाइप ऑफ सप्लाई क्या है, गुड्स हम लोग ले लेते हैं और सेव करते हैं। तो मान लीजिए हम लोग दो आइटम लेंगे, जैसे कि एक मोबाइल लेंगे, एक कंप्यूटर लेंगे। तो मान लेते हैं मोबाइल का जो जीएसटी रेट है वो ट्वेल्व परसेंट और कंप्यूटर का जो जीएसटी रेट है वो है एटीन परसेंट। तो इस दोनों आइटम को लेके हम लोग देखेंगे। तो यहाँ से पहला आइटम क्रिएट कीजिए, ऑल्ट सी प्रेस कीजिए, उसके बाद यहाँ पे टाइप कीजिए मोबाइल, यहाँ पे यूनिट्स क्रिएट कर लीजिए, ऑल्ट सी दीजिए, हम पीसेस दे रहे हैं। अब इसको सेव करिए और यहाँ पे देखिए जीएसटी एप्लीकेबल, जीएसटी एप्लीकेबल को एप्लीकेबल करिए और उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल्स, इसको भी येस कीजिए, एंटर दीजिए। अब देखिए मोबाइल का जो डिस्क्रिप्शन होगा आप जो भी चाहे रखना, तो वो आप जीएसटी में सॉरी आप डिस्क्रिप्शन पे रख दीजिए। उसके बाद एचएसएन कोड, मोबाइल का जो एचएसएन कोड होगा वो दे दीजिए। सपोज हम दे देते हैं एक दो तीन चार पाँच। अब calculation type, calculation GST जो कैलकुलेट करेगा किसके ऊपर करेगा, आइटम के रेट के ऊपर करेगा या उसका वैल्यू के ऊपर करेगा। ऑब्वियसली वैल्यू के ऊपर करेगा, तो ये ऑन वैल्यू कर दीजिए। उसके बाद टैक्सेबिलिटी, मोबाइल के ऊपर टैक्स कटेगा तो इसको कर दीजिए टैक्सेबल। और मोबाइल का जो जीएसटी रेट है वो ट्वेल्व परसेंट यहाँ दे दीजिए। अब इसको सेव कर दीजिए। यहाँ पे देखिए टाइप ऑफ सप्लाई, ये मोबाइल हम लोगों का ये गुड्स है, सर्विस नहीं है, तो गुड्स सेलेक्ट कीजिए और इसको सेव कर दीजिए। सपोज दो पीस मोबाइल खरीद रहे हैं, पर पीसेस फाइव थाउजेंड, टोटल हो गया टेन थाउजेंड का मोबाइल। नेक्स्ट आइटम क्रिएट कर लीजिए, ऑल्ट सी दीजिए, कंप्यूटर, और यहाँ पे यूनिट दे दीजिए पीसेस, और जीएसटी एप्लीकेबल को एप्लीकेबल रहने दीजिए। उसके बाद सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल्स को येस कीजिए, एंटर दीजिए। कंप्यूटर का जो भी डिस्क्रिप्शन होगा आप यहाँ पे दीजिए, उसका जो भी एचएसएन कोड होगा वो दीजिए। सपोज हम दे देते हैं five four three two one. और यहाँ पे देखिए कैलकुलेशन टाइप ये ऑन वैल्यू रहेगा, टैक्सेबिलिटी ये टैक्सेबल रहेगा, और कंप्यूटर का जो जीएसटी रेट होगा एटीन परसेंट यहाँ पे दे दीजिए। उसके बाद टाइप ऑफ सप्लाई, कंप्यूटर ये गुड्स है तो गुड्स सेलेक्ट कीजिए एंड इसको सेव कर दीजिए। तो ये भी हम लोग ले लेते हैं two pieces per pieces fifteen thousand, enter thirty thousand, तो टोटल हो गया फोर्टी थाउजेंड। अब एंटर दीजिए। अब यहाँ पे जीएसटी का लेजर क्रिएट कीजिए, ऑल्ट सी दीजिए, सीजीएसटी अंडर दे दीजिए duties and taxes, type of duty होगा जीएसटी, टैक्स टाइप होगा सेंट्रल टैक्स, एंड इसको सेव कर दीजिए। तो देखिए ये automatic three thousand three hundred calculate कर लिया है।
तो ये three hundred sorry three thousand three hundred कैसे कैलकुलेट किया है ये हम लोग देख लेते हैं। तो उसके लिए ऑल्ट ए प्रेस कीजिए और यहाँ से ऑल्ट एफ वन प्रेस कीजिए। तो देखिए मोबाइल का जो वैल्यू है टेन थाउजेंड, तो इसके ऊपर सेंट्रल टैक्स लिया है सिक्स परसेंट और स्टेट टैक्स लिया है सिक्स परसेंट, यानी कि टेन थाउजेंड के ऊपर ट्वेल्व परसेंट ये कैलकुलेट कर दिया है जीएसटी। नेक्स्ट ऑप्शन देखिए कंप्यूटर, कंप्यूटर का वैल्यू कितना है थर्टी थाउजेंड, तो थर्टी थाउजेंड के ऊपर नाइन परसेंट लिया है सेंट्रल टैक्स और नाइन परसेंट लिया है स्टेट टैक्स, टोटल मिला के थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड हो रहा है। तो इसको एस्केप कीजिए, उसके बाद एंटर दीजिए, यहाँ पे और एक लेजर क्रिएट कीजिए, ऑल्ट सी दीजिए, S G S T duties and taxes के अंडर रखिए और type of duty G S T होगा, टैक्स टाइप होगा स्टेट टैक्स, एंड इसको सेव कर दीजिए। तो देखिए ये भी ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लिया है थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड। तो दोस्तों ये है सिंपल तरीके से इस एंट्री को करना एंड इसको सेव कर दीजिए। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद देखिएगा राइट साइड पे एक बेल आइकन का बटन होगा, तो उस बटन पे क्लिक कर दीजिए ताकि हम जब भी नया वीडियो डालते जाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा। तो दोस्तों आज यहीं तक। Keep smiling, keep learning and keep growing.